सिक्किम में कई जगा भूस खलन के कारण हालात बिगड़े हुए है इस बीच लाचुंग से युम्थांग तक के मार्क में भी भूस खलन के कारण यातायाद बातित हो गई है गौर करनी वाली बात है कि फिलहाद सिक्किम में पर्यटन का मौसम पीक पर है ऐसे में सडक विवस्था को सुचारू रखना बेहत ही एहम है लेकिन उत्सवों के दोरान शमिकों और ब्यारों के कर्मियों के चलते मार्क से मलबा खटाने में देरी हो रही है तो यह तस्वीरा आपको देखा रहे हैं सिक्किम से जहाँ फूस खलन की खबरे सामने आ रही है यहाँ कई जगहों में फूस खलन के कारण खालात बिगड़ चुके है इस पीच लाचुंग से युंठांग तक जो मार्क है उसमें भी फूस कलन हुआ है और इसके कारण यातायात बूरी तरह बात ही थुई है बता दे कि फिलहाल सिक्के में परेटन का मौसम पीक पर है और ऐसे में सड़क विवस्था को सुचारू रखना काफी एहम है लेकिन उत्सवों का माहौल है और इस दोरान शमीकों और ब्यारों के कर्मियों के छुट्या भी है और इसके चलते मार्क से मल्बा हटाने में काफी देरी हो रही है